जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। सेवा में पुलिस महानिदेशक बिहार, सभी प्रमंडलीय आयुक्त बिहार, सभी पुलिस महानिरीक्षक बिहार, सभी पुलिस उप महानिरीक्षक बिहार। मैं इस सूचना को क्यों बार बार आप लोगों को मैं बता रहा हूं, इसका कारण ये है कि बीएसएससी यानी कि कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा ये सूचना है, तो आपको जानना चाहिए क्या आपका दिन एग्जाम का डेट आगे होगा या उसी डेट पर लिया जाएगा। इस बात को लेकर मैं बहुत दिनों से प्रयास कर रहा हूँ, आप लोग को बता भी रहा हूँ, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे ऐसे कमेंट करते हैं, तो देखें अब समझें। जिला पदाधिकारी बिहार, सभी वरीय पुलिस अधिकारी बिहार, सभी पुलिस अधीक्षक बिहार, और दिनांक तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी आज का है। विषय है बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना के द्वारा विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार बाईस, इसको कहते हैं तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा। ये है कि सफल आयोजन हेतु दिनांक दो बारह दो हज़ार बाईस को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम में बैठक आयोजित करने के संबंध में। अब देखिए, एक तो अभी जस्ट आपका रिपोर्ट दिया गया है कि चुनाव आयोग का भी डेट लड़ रहा है और दो तारीख को यानी कि दो दिसंबर को बैठक है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, तो दो दिसंबर को आपको कंफर्म हो जाएगा कि डेट एक्सटेंड होगा या नहीं होगा। आगे देखिए, प्रसंग विभागीय पत्रांक इक्कीस सत्ताईस सात दिनांक तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस माह से उपयुक्त विषय में निर्देशानुसार कहा गया है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना के विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार बाईस तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त परीक्षा की प्रारंभिक परीक्षा दिनांक तेईस बारह दो हज़ार बाईस एवं चौबीस बारह दो हज़ार बाईस को आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। प्रासंगिक विभागीय पत्र द्वारा उक्त परीक्षा के सफल आयोजन हेतु मुख्य सचिव बिहार एवं पुलिस महानिदेशक बिहार के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम में दिनांक बारह इतना को अपराह्न मीटिंग है। देखिए, बात एक बता दें आपसे, अभी ये मीटिंग चलेगा, लेकिन देखिएगा आप लोग मैक्सिमम अब चांस लग रहा है जब से नोटिस दे दिया गया है चुनाव आयोग के द्वारा कि उनका भी दिसंबर में नगर पालिका का चुनाव करा लेना है। तो आप भी जानते हैं कि चुनाव जब भी होगा तो विद्यालय में होता है या सामुदायिक भवन में होता है, बहुत सारा जगह होता है, लेकिन विद्यालय में होता है या सामुदायिक भवन में होता है, कहीं भी होता है, तो वहाँ प्रशिक्षण किसको दिया जाता है? शिक्षक लोगों को दिया जाता है। और आपके एग्जाम में वीक्षक के रूप में कौन होते हैं? टीचर लोग होते हैं। तो इसलिए हम लोग मैक्सिमम अनुमान कर रहे हैं कि अब आपका एग्जाम डेट बढ़ जाएगा। इससे आपको घबराना नहीं है, ये आपके और मेरे हाथ का बात नहीं है। एग्जाम डेट बढ़ना या घटना आपके हाथ और मेरे हाथ का है तैयारी करना। तो आप अपने तैयारी में लगे रहें, एग्जाम डेट बढ़ जाएगा तो भी ठीक है, नहीं बढ़ेगा तो भी आपका तैयारी रहेगा, आप रिजल्ट देंगे। तो आप मेरे द्वारा एक बनाया गया है वीडियो, उसमें भी आप देख सकते हैं कितना आपका सेफ स्कोर हो सकता है, कितना प्रश्न आप सही कर रहे हैं तो आपका रिजल्ट कंफर्म होगा, ये सब देखें। और मेरा प्रयास यदि आपको अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।